थेलो दूस्तो। केसे यह आप सब आपका भाय हाजीर ऊचुका हैं और एक न्यु वेकैंसली का जॉब अफडेट सी निकल का रहा हूं अगर आप हमारे चेनल पे नए विजिट कर रहे है तो चेनल को सब्सक्राइब कर ले इस तरह का लेटेश टेकनिकल जॉब नोटिपिकरसन टेकनिकल लिटेश टेडी मेटल और इंटर्वियू टिपस आपका भाई या आपके लिए हमेशा लाता रहता है तो इसमें इसमें ए जैसे कि मैं अपना mobile के chrome browser में आ चुका हूँ यहाँ पे search engine में आपको jk lakshmi cement carrier link के सर्च करना है जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जो jk lakshmi cement carrier link के आपको सर्च करना है जैसे आप सर्च करें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा welcome to jk lakshmi cement जो इसका e requirement प्रोटाल है इसका link भी में description में provide कर दूँगा आप direct जाके उसको apply कर सकते हैं जैसे कुछ इस तरह का interface आपके सामने खुल के आ जाएगा यहाँ पे आपको एक search job का option देखने को मिल जाएगा आपको search job के उपर में click करना है जैसे आप search job के उपर में click करेंगे यहाँ पे जो search का option देखने को मिल रहा है आपको search का option के उपर click कर दीजे जैसे ही search के उपर click करेंगे देखिए यहाँ पे जो vacancy जो निकला हुआ है जो jk lakshmi cement का जो official career website है और यहाँ पे जो recent vacancy निकला हुआ ट्रेणी का भी यहाँ पे पोस्ट निकला हुआ है तो यहाँ पे मैं फ्रेशर candidate के बात कर लेता हूँ जैसे कहाँ पे assistant officer का बेकेंसी देखने को मिल जाएगा candidate should be graduate अगर आप graduate है तो आप इसको apply कर सकते हैं अगर आपके पास B.E.B.T.E.C. जो सिबिल से किये हुएं तो आप इसको apply कर सकते हैं और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आपको job location जो बड़द्रा रहने वाला है और यहाँ पे जो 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 एक्सपारी रहने वाला है 28 February को इस जोब को एक्सपारी कर दिया जाएगा अगर आप eligible है तो आप 28 February से पहले इसको apply कर लिजे नेक्स्ट वेकेंसी जो आपको देखने को मिल जाएगा असिस्टन्ट ओपीसर का एक वेकेंसी देखने को मिल जाएगा यहाँ पे डिपलोमा, B.T.E.E. अगर आप सिबिल से किये हुए है तो आप इसको apply कर सकते हैn यहाँ पे कोई भी experience mention नहीं किया गया है अगर आप Fraser candidate है तो भी आप इस post को apply कर सकते हैं नेक्स्ट वेकेंसी देख लेते हैं जैसे कि अगर आप MBA candidate भी है तो आप इस post को यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई कर सकते हुए यहां पर आप्लाई कर सकते हैं यहां अगर आप इलेक्ट्रीकल तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं लेकिन इसका जॉब का जो एक्सपरी का लास्ट डेट रखा गया है अगर आप इस पोस्ट को अपलाई करने के लिए इंट्रेस्टेड तो आपको 12 फेरवरी से पहले इसको अपलाई कर लेना है यहां पर और एक भेकेंसी भी निकला हुआ है जैसे कि ट्रेनी एडमीन का जो ग्राजुएसन अगर आप कोई भी अगर ब्रांच से या ग्राजुएस्ट केंडिट है तो आप इसको अपलाई कर सकते हैं और यहां पर जो सीनियर ओपीसर का भी यहां पर भेकेंसी देखने को म जा रहा है तो मैं अभी पोस्ट को अपलाई करके दिखा देता हूं जैसे कि यहां पर ट्रेनी जो डिपलोमा इलेक्टिकल के लिए निकला हुआ है इस पोस्ट को आपलाई का ओप्शन देखने को मिल जागा आपको आपलाई का ओप्शन को पर क्लिक कर दना है जैसे आप एक ओप्शन के उपर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जागा यहां पर जो रेजिस्टर मी लिखावा है रेजिस्टर मी के उपर में क्लिक कर दीजैं जैसे आप रेजिस्टर मी के उपर क्लिक करें यहां पर आपको कुछ इस तरह का इं साफ पासवर्ड, चोईस कर सकते हैं, यहाँ पर आपको जो अपना mail id और mobile नंबर दे देना है, और यहाँ पर security question आपको यहाँ पर कोई भी एक choice करके, यहाँ पर आपको अपना security question दे दना है, देने के बाद यहाँ पर आपको save करके, आप अपना ID password क्रेट कर सकते हैं, जैसे आप ID password create करेंगे, वहाँ पर कुछ personal data आपको देना पड़ेगा, आपको resume अपना educational qualification सारा वहाँ पर देखे, आप एक अच्छा खासा वहाँ पर अपना profile फिल कर लिजे, profile फिल करने के बाद आप उस post के लिए apply कर सकते हैं, तो आसा करता हूँ मेरा information आपको अच्छा लगा होग अगर information अच्छा लगा है तो वीडियो को like करें, अगर आप हमारी चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe कर ले, इस तरह का latest technical job notification, technical literature, study material और interview tips आपका भाई आपके लिए लाता रहता है, तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में आज के लिए इतना ही, thank you